जय हिंद दोस्तों। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education your future में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ वास्तविक संख्याएं, जो आपके एग्जाम में पाँच नंबर का पूछा जाता है। दोस्तों इस चैप्टर से आपके एग्जाम में पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा। तो दोस्तों जितने भी क्वेश्चन इस चैप्टर से आएंगे मैं सभी टाइप से क्वेश्चनों को करा दे रहा हूँ। अति लघु उत्तरी, बहुविकल्पी, दीर्घ उत्तरी, सभी प्रकार के प्रश्नों को मैं इस वीडियो में करा रहा हूं। यदि आप पूरा वीडियो देख ले रहे हो दोस्तों तो आपका पाँच नंबर पक्का है, कंफर्म है कि आपका पाँच नंबर नहीं छूटेगा। और जितने भी टाइप्स को मैं क्वेश्चन को करा रहा हूं सिर्फ उसको रिपीट कर लीजिएगा, रिवीजन कर लीजिएगा, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, मैं गारंटी के साथ कर रहा हूं दोस्तों। तो चलिए पहले ध्यान दे लीजिए दोस्तों कि वास्तविक संख्याएं हैं क्या। वास्तविक संख्याएं real numbers, परिमेय या अपरिमेय सभी संख्याएं वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं। परिमेय या अपरिमेय सभी संख्याएं वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं। तो पहले आप ये ध्यान दीजिए परिमेय संख्या क्या होती है और अपरिमेय। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, वास्तविक संख्याएं दो प्रकार की होती है, ठीक है। तो पहले आप दोनों को समझ लीजिए, डायग्राम के माध्यम से हम दोनों को आपको समझा देते हैं, ठीक है। तो पहला होता है परिमेय संख्या, ठीक है। पहला आपका क्या होगा, परिमेय संख्या, और दूसरा क्या होगा, अपरिमेय संख्या, ठीक है। तो चलिए यहां पर हम लिखते हैं अपरिमेय संख्या। ये संख्या आपका कितने प्रकार का होगा दोस्तों, दो प्रकार का। वास्तविक संख्याएं आपकी दो प्रकार की होती हैं, पहला परिमेय संख्या, दूसरा अपरिमेय संख्या। अब आप पूछेंगे परिमेय संख्या क्या होता है दोस्तों, तो ध्यान दीजिए परिमेय संख्या जैसे आ जाए एक, माइनस एक, दो बटे तीन, ठीक है, या आ जाए रूट में फोर या रूट में सिक्सटीन, ठीक है। ये सब आपका क्या है दोस्तों, परिमेय संख्या हो जाएगा, ठीक है। तो डॉट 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 आप लिख सकते हो, ऐसे भी आप बहुत सारे संख्याओं को आप लिख सकते हो। तो ये परिमेय संख्या हो जाएगा। अपरिमेय संख्या क्या होगी दोस्तों, तो ध्यान दीजिए एग्जाम्पल के तौर पे रूट में टू, रूट में थ्री ले लें, जैसे रूट में फाइव, रूट में ऐसे अब कई तमाम संख्या ले सकते हैं। पाई भी एक होता है, ठीक है। पाई जो होता है यह क्या है, एक अपरिमेय संख्या, ठीक है। तो ऐसे डॉट डॉट करके आप बहुत सारे संख्याओं को ले सकते हो। तो चलिए समझ लेते हैं अब इसके बारे में क्या। इसमें देखिए आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ सकता है वास्तविक संख्याओं में। मैं समझा देना, परिमेय और अपरिमेय संख्याओं को समझ लीजिए, क्योंकि यहां से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। परिमेय संख्या ऐसी संख्या है जो क्या होती है दोस्तों, मुक्त अवस्था में होती है, ठीक है, जिसके ऊपर कोई करणी वगैरह ना लगी हो। देखिए ये मुक्त अवस्था में नहीं, इसके अंदर इसके ऊपर क्या लगा है, करणी लगी है, ठीक है। तो जितने भी करणी वाले संख्या होंगे और इनका वर्गमूल नहीं बनता होगा वो कैसी संख्या होंगी दोस्तों, परिमेय संख्या है, ठीक है। अब पाई को भी ध्यान दीजिएगा, पाई कैसी संख्या है, अपरिमेय संख्या। और पाई का जो मान होता है बाईस बटे सात, वो क्या होगा? परिमेय संख्या होगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, पाई जो है ये क्या है आपका? अपरिमेय संख्या है। और पाई द्वारा जो मान बना होता है बाईस बटे सात, जो पाई का मान निर्धारित किया गया है बाईस बटे सात, वो क्या होगा? परिमेय संख्या हो गया। क्लियर? तो ध्यान दीजिए दोस्तों, हमने रूट में फोर, अब सोचेंगे आप रूट वाले संख्या को आप बोल रहे हो कि अपरिमेय संख्या होता है, तो आप इधर रूट में क्यों लिए हो, करणी के अंदर इधर संख्या क्यों लिए हो? तो ध्यान दीजिए दोस्तों, देखिए रूट में फोर है, फोर का अगर हम वर्गमूल निकालेंगे तो कितना आएगा? टू। ठीक है, अगर हम फोर को टू इंटू टू लिखेंगे, करणी के अंदर जिसका जोड़ा बनता है वो बाहर हो जाता है, तो टू का जोड़ा बन रहा है, टू बाहर हो जाएगा। इसी प्रकार से करणी के अंदर कितना है यहाँ पे सोलह, सोलह को भी बाहर करेंगे तो यहाँ पे चार आएगा, क्योंकि हम सोलह को चार गुणते चार लिख सकते हैं, चार का जोड़ा बन रहा है करणी के अंदर, तो चार यहाँ से बाहर आ जाएगा। ठीक है, इसलिए यह क्या है? परिमेय संख्या है। जिस भी संख्या का करणी के अंदर वह संख्या अगर है तो समझ लीजिए बाहर निकल जा रहा है तो आपका क्या हो जाएगा? परिमेय संख्या। तो आपको सिर्फ इसमें यही जानना था परिमेय संख्या क्या है और अपरिमेय संख्या क्या है। ठीक है, तो यदि आप समझ चुके होंगे तो इससे रिलेटेड कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा वो कर लेंगे। ठीक है, तो चलिए मैं अब ऑल टाइप्स के क्वेश्चनों को करा रहा हूँ इस वीडियो में दोस्तों, तो शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए दोस्तों और वीडियो को पूरा वो देखिएगा। ठीक है दोस्तों, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले, मैं अगले चैप्टर का भी वीडियो लेके आऊँ। यदि आप इस वीडियो में मेरा सपोर्ट करेंगे तो अगला वीडियो मैं जल्द ही लेके आऊँगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ अब। तो देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है पाई है। देखिए मैंने बताया ना दोस्तों कि पाई के बारे में भी मैंने चर्चा किया, जब मैंने परिमेय संख्या और परिमेय संख्या भी पढ़ाया आपको, उससे मैंने चर्चा इसके बारे में किया। लेकिन यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे क्वेश्चन भी बन गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, वेरी वेरी important question, इसको कर लीजिए, समझ लीजिए, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, पाई है, चार ऑप्शन दिए रहेंगे विकल्प में पूछेगा तो, तो क्या होगा? परिमेय संख्या, बी अपरिमेय संख्या, सी पूर्णांक संख्या, डी इनमें से कोई नहीं। तो मैंने आपको बताया दोस्तों अभी इसके पहले परिमेय संख्या और परिमेय संख्या क्या होता है, तो मैंने आपको बताया कि जो पाई होता है वो क्या होता है? अपरिमेय संख्या। ठीक है, तो पाई आपका क्या हो जाएगा? अपरिमेय संख्या। लेकिन जो पाई का मान होता है बाईस बटे सात, वो क्या हो जाएगा? परिमेय संख्या। ये बाईस बटे सात परिमेय संख्या है और पाई जो है वह क्या है? अपरिमेय संख्या है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा छाछठ और नब्बे का एच ज्ञात कीजिए और फिर इनका एलसीएम ज्ञात कीजिए। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में दोस्तों, इसलिए मैं इन टाइप सभी टाइप से क्वेश्चनों को करा रहा हूं दोस्तों। जितने भी प्रकार के क्वेश्चन होंगे आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, मैं सभी को इस वीडियो में कराने वाला हूं, इसलिए वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों। इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होंगे सबको अपने से सॉल्व करिए, ठीक है। तो, तो चलिए दोस्तों, आपसे पूछा है अभाज्य गुणनखंड विधि। तो अभाज्य गुणनखंड विधि कैसे निकालते हैं दोस्तों वो मैं बताता हूं आपको, ठीक है। वो भी क्या निकालना है, छाछठ और नब्बे का पहले आपको निकालना है एचसीएफ, उसके बाद आपको निकालना है क्या, एलसीएम, ठीक है। तो बने रहिए मेरे साथ, मैं एकदम सिंपल से तरीके में बता रहा हूं, ठीक है। तो आप यहां पे सबसे पहले लिखिएगा हल। जब भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहला काम होगा आपको यहां पे लिखना होगा हल, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, छाछठ और नब्बे का निकाल, आपसे पूछा एचसीएफ और एलसीएम दोनों पूछा है, तो करिए क्या, छाछठ का आप निकाल लीजिए अभाज्य गुणनखंड। अभाज्य गुणनखंड आपको तो निकालना आता ही होगा, यदि नहीं आता होगा तो सिर्फ ऐसे बनाइए आप, यहां पे लिखिए क्या, छाछठ, ठीक है। अब किससे काटोगे, पहले आप दो से काटोगे, तो चलिए दो से काट दे, दो तिहाई छह, दो तिहाई छह, फिर इसको काटेंगे तीन से काटेंगे, तीन एक का तीन, तीन एक का तीन, अब ये ग्यारह है तो ग्यारह एक का ग्यारह, ग्यारह तो अपने से ही कट जाएगा। तो इसका गुणनखंड कितना आया, दो गुणते तीन गुणते ग्यारह, तो यहाँ पे लिखिए दो गुणते तीन गुणते ग्यारह, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूं दो गुणते तीन गुणते ग्यारह, क्लियर हो गया इतना। आगे बढ़ते हैं, अब आपका कितना किसका निकालना है, नब्बे का, तो नब्बे का भी अभाज्य गुणनखंड आप निकाल लीजिए, तो यहां पे भी मैं नब्बे का भी निकाल लेता हूं, ठीक है, बगल में। चलिए अब नब्बे को किससे काटोगे, तो आप दो से काटिए, दो से काटेंगे दो चौके आठ, दो पंचे दस, ठीक है। अब ये दो से नहीं कटेगा तो किससे काटोगे आप, तीन से काटो, तो चलिए तीन से काटते हैं, तीन एक का तीन कितना बचेगा, एक, पंद्रह हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह, फिर अभी तीन से कटेगा, तीन से काटिए, तीन पचे पंद्रह और पाँच एक का पाँच, कट गया पूरा। जो गुणनखंड आया उसको आप लिख लीजिए, कितना आया, दो गुणते तीन गुणते तीन गुणते पाँच, तो यहाँ लिखिए दो गुणते तीन गुणते तीन गुणते पाँच, ठीक है। अब आपसे पूछा क्या है, पहले पूछा है H C F. H C F का मतलब आपको तो पता ही होगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, जो दोनों अभाज्य गुणनखंडों में ज्यादा मिलते हो उन्हीं को क्या कर लीजिए आप, कॉमन कर लीजिए, ठीक है। तो चले यहां पे लिख, लिखना क्या है, लेना है आपको एच सी एफ, तो लिख लीजिए यहां पे छाछठ कामा नब्बे का एच सी एफ, आपको निक, आप निकाल रहे हो एच सी एफ, तो एच सी एफ यहाँ पे लिख दीजिए। अब देखिए दोनों में सबसे ज्यादा कॉमन फैक्टर है कौन, तो यहाँ पे दोनों में दो दो मिल रहा है तो दो को कॉमन कर लीजिए, ठीक है।
तीन तीन मिल रहा है, तीन को कॉमन कर लीजिए, ठीक है। और कुछ मिल रहा है तो जी नहीं, जो मिलेगा सिर्फ उसी को कॉमन करिए। अब जो मिला है कॉमन किया आपने, अब उन्हीं का कर लीजिए गुणा, तो दो तिया छः, तो यहाँ पे आपका छः आ गया क्या, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अब आपसे पूछा है लोवेस्ट कॉमन फैक्टर, तो लोवेस्ट कॉमन फैक्टर निकालने के लिए क्या करोगे, यानी एलसीएम निकालना है तो आपको आप दो विधि से निकाल सकते हो। अगर आप इतने का एलसीएम निकालना चाहते हो तो एलसीएम के लिए क्या फार्मूला है दोस्तों, जो मिल रहा है उसको भी लिखिए और जो नहीं मिल रहा है उसको भी लिख लीजिए। तो पहले आपका दो मिल रहा है, दो लिख लीजिए, ठीक है। तीन मिल रहा है तो तीन को भी लिख लीजिए। फिर देखिए छोटा संख्या भी तीन है, तीन नहीं मिल रहा है, तीन को लिख लीजिए। फिर छोटा संख्या पाँच है, इसको भी लिख लीजिए, ये नहीं मिल रहा है। और ग्यारह है उसको लिख लीजिए। जो बड़ा संख्या है उसको लास्ट में लिखिए, ठीक है। वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, चाहे पहले लिखिए चाहे लास्ट में लिखिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब कर दीजिए क्या इसका गुणा, तो जो आएगा वो आपका क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा। देखिए दो तिया छः, छः त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह पंचे नब्बे, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका नब्बे और इंटू यहाँ पे क्या है इलेवन है, तो इलेवन कर दीजिए। अब इसका गुणा कर लीजिए, तो गुणा करेंगे ग्यारह नवा निन्यानवे, तो यहाँ पे करिए निन्यानवे शून्य है तो आप यहाँ पे शून्य लिख दीजिए, ठीक है। तो देखिए आपका एच सी एफ पूछा था तो पहला आंसर आपका यहाँ पे आ गया, और यहाँ पे एलसीएम पूछा है तो एलसीएम दूसरा आंसर आपका यहाँ पे आ गया। एलसीएम निकालने का एक विधि और था, फिलहाल आप इतना ही जानिए क्योंकि ज़्यादा वीडियो मैं लंबा नहीं बनाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे इतना समझ में आ गया, ये क्वेश्चन आपका सॉल्व होगा। यदि आप ऐसे एग्जाम में हल कर देते हो तो आपका जितने भी नंबर का क्वेश्चन आएगा दोस्तों वो परफेक्ट रहेगा, पक्का रहेगा, आपका छूटेगा नहीं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है। अब देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, व्याख्या कीजिए कि ten into five into seven plus ten एक अभाज्य संख्या है या भाज्य संख्या है। अब तो इसको हल करने पर ही पता चलेगा कि ये भाज्य संख्या है या अभाज्य संख्या है, ठीक है। तो चलिए पहले हम क्या करते हैं, इसको हल करते हैं। और आपसे बोला है व्याख्या कीजिए कि यह भाज्य संख्या है या अभाज्य संख्या, ठीक है। तो पहले इसको लिख लीजिए, हल आपको लिखना बहुत जरूरी होगा दोस्तों। एग्जाम में जब भी आप किसी क्वेश्चन को हल करिएगा तो वहां पे आप लिख दीजिएगा हल, ठीक है। तो पहले क्या है टेन, तो टेन लिखिए, इंटू फाइव है तो फाइव लिखिए, इंटू सेवन है सेवन लिखिए, और प्लस क्या है टेन है तो टेन। अभी देखिए ये तीनों संख्याएं जो दिख रही हैं आपको टेन फाइव सेवन, ये आपस में क्या है गुणा के रूप में, तो इनको गुणा कर लीजिए इनका। चलिए हम गुणा कर लेते हैं, तो गुणा करेंगे कितना होगा द, यहाँ देखिए सात पचे पैंतीस और पैंतीस एक का पैंतीस, तो यहाँ पे कर दीजिए पैंतीस और यहाँ पे शून्य है तो शून्य को भी आप यहाँ पे लिख दीजिए, ठीक है। और प्लस कितना है टेन है तो टेन लिख दीजिए। अब दोनों के बीच में प्लस का चिन्ह आ गया, यानी ये जुड़ेंगे तो इनको जोड़ दीजिए। तीन सौ पचास और प्लस दस करेंगे कितना हो जाएगा तीन सौ साठ, तो तीन सौ साठ ये आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। लेकिन आपसे ये पूछा है कि भाज्य संख्या है या अभाज्य संख्या है, तो ध्यान दीजिए दोस्तों, जो भी संख्याएं कटने वाली होती हैं वह क्या होती हैं, भाज्य होती हैं। जो नहीं कटती हैं, स्वयं से कटती हैं, एक और खुद से कटती हैं, वो क्या होती हैं दोस्तों, अभाज्य संख्या होती है। तो दोस्तों ये देखिए 360 है, 360 किससे किससे कटता है, तो ध्यान दीजिए अगर इसको हम दो से काटेंगे तो दो से भी कटेगा, ठीक है। अगर इसका गुणनखंड निकाल लिया जाए तो ध्यान दीजिए दो एक का दो, दो अट्ठे सोलह, जीरो हो जाएगा। फिर काटेंगे दो नौ अट्ठारह, फिर काटेंगे तो कितना आएगा यहाँ पे पैंतालीस आएगा। अभी देखिए तीन से कटेगा पंद्रह आएगा, ठीक है, फिर तीन से कटेगा पाँच आएगा और पाँच एक का पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो यानी जो तीन सौ साठ है दो से कट रहा है, तीन से कट रहा है और पाँच से भी कट रहा है, ठीक है। तो ये इतना दो तीन पाँच से कटने का मतलब ये क्या है, भाज्य संख्या, ठीक है। ये क्या है, भाज्य संख्या है, ठीक है, भाज्य संख्या है। आपसे पूछा है कि भाज्य संख्या है या अभाज्य संख्या है, तो तीन देखिए दो से भी कट रहा है, तीन से भी कट रहा है, पांच से भी कट रहा है, तो यानी ये कैसा संख्या हो जाएगा, भाज्य संख्या हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों, समझ में आ गया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, इसमें क्या बोला है। इसमें बोला है निम्नलिखित में परिमेय संख्या है। अभी आपको मैंने बताया परिमेय और अपरिमेय के बारे में बताया कि परिमेय संख्या को हम कैसे पहचानेंगे और अपरिमेय संख्या को कैसे पहचानेंगे। तो देख लीजिए इसमें बोला है निम्नलिखित में परिमेय संख्या है, रूट में टू, रूट में थ्री, रूट में नाइन और रूट में फिफ्टीन। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ऐसी संख्या अभी तो चारों रूट में है, ठीक है, जिसके ऊपर रूट ना हो, वो स्वतंत्र अवस्था में हो, वो आपका क्या होता है, परिमेय संख्या होता है। तो ध्यान दीजिए रूट अगर हम टू को बाहर निकालेंगे तो स्वतंत्र अवस्था में नहीं निकलेगा, थ्री भी नहीं होगा। अगर हम नाइन को निकालें, देखिए रूट में नाइन को हम लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री, और जिसका जोड़ा बनता है करड़े के अंदर वो क्या होता है, बाहर हो जाता है। यानी तीन तीन का, यहाँ देखिए तीन का जोड़ा बना, तीन क्या हो जाएगा बाहर। तो यानी हम रूट में नाइन को हम बाहर निकाल सकते हैं और बाकी सभी को हम रूट से बाहर नहीं निकाल सकते स्वतंत्र अवस्था में। तो इसलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, ठीक है, रूट में नाइन। तो दोस्तों ऐसे क्वेश्चन को आप बहुत बारीकी से समझ लीजिए, बहुत ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो आपको वीडियो में वो छोड़कर कहीं जाना नहीं है, सब कुछ इसी वीडियो में मिलने वाला है। वास्तविक संख्याएं जितने भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं सभी types के क्वेश्चन को मैं यहाँ पे करा रहा हूँ और सब कुछ मिलने वाला है, तो दूर बिल्कुल नहीं जाना है आपको, बने रहना है मेरे साथ। चलिए दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि आगे भी ऐसे इससे एक एक से इंटरेस्टेड क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए आगे देख लेते हैं, आगे के क्वेश्चन क्या है।
चलिए दोस्तों, देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं में से कौन सी संख्या को शांत दशमलव के रूप में निरूपित कर सकते हैं? क्या बोला है? निम्नलिखित परिमेय संख्याओं में से सभी परिमेय संख्याएं इसमें जितने दी गई हैं, कौन सी संख्या को शांत दशमलव के रूप में निरूपित कर सकते हैं? कैसे रूप में? शांत दशमलव के रूप में। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, मैंने बताया है शांत दशमलव वही संख्या होगा, वही परिमेय संख्या कहा जाएगा जिसके नीचे क्या आ जाए, टू इंटू फाइव हो, ठीक है। यदि इसका हर टू इंटू फाइव के रूप में गुणनखंड उसका बन रहा होगा तो शांत दशमलव होगा और नहीं तो नहीं होगा। क्योंकि मैंने जब vastvik sankhya सभी चैप्टर को पढ़ाया है, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो आप देखिएगा, साइज को ओपन करिएगा, vastvik संख्याएं के जितने भी चैप्टर होंगे आपको मैंने बहुत अच्छे समझाया और ट्रिक के माध्यम से समझा दिया है, कभी कभी आप भूलोगे नहीं शांत दशमलव कैसे निकालते हैं, ठीक है। फिलहाल चले नहीं देखें तो मैं यहाँ पे आपको समझा दे रहा हूँ, आप यहीं पे समझ जाओगे, ठीक है। तो देखो बोला निम्नलिखित परिमेय संख्याओं में से कौन सी संख्या को शांत दशमलव के रूप में निरूपित कर सकते हैं? शांत दशमलव के रूप में, तो जिसके हर का गुणनखंड टू इंटू फाइव में बनेगा उसको हम शांत दशमलव के रूप में निरूपित कर सकते हैं और अन्यथा किसी को निरूपित नहीं कर सकते, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल के तौर पे समझ लीजिए। देखिए एक बट्टा बीस है तो एक बट्टे बीस को हम क्या लिख सकते हैं, two into two into five, ठीक है। दो दूनी चार और पंचे बीस। सत्ताईस को लिखेंगे तो एक बट्टे तीन इंटू तीन इंटू तीन, यानी तीन गुणते तीन गुणते तीन, ठीक है। ये तीन बटा पाँच है ही और एक बटा पंद्रह है, तो अगर हम ये तीन बटा पाँच को हम क्या लिख सकते हैं, तीन बटे एक गुणते पाँच, ठीक है। और एक बटा पंद्रह को क्या लिख सकते हैं, एक बटे तीन पच्चे पंद्रह, ठीक है। अब मैंने आपको क्या बताया कि शांत दशमलव वही होगा जिसके हर का गुणनखंड टू इंटू फाइव के रूप में आएगा। तो देखिए इसमें टू भी आ रहा है, फाइव भी आ रहा है, लेकिन इसमें देखिए टू फाइव तो आ ही नहीं रहा है, इसमें फाइव आ रहा है लेकिन टू नहीं आ रहा है, इसमें फाइव आ रहा है लेकिन टू नहीं आ रहा है, तो यानी ये भी नहीं होगा, न ये भी होगा, न ये भी होगा, लेकिन आपका टू इंटू फाइव के रूप में आ रहा है पहला ऑप्शन, तो एक बटा बीस शांत दशमलव के रूप में होगा। अब समझ लीजिए टू इंटू फाइव हम क्यों ले रहे हैं। देखिए अगर हम टू का गुणा फाइव में कर देंगे तो कितना हो जाएगा, दस, नीचे जीरो आ जाएगा, और किसी भी संख्या में अगर हर में जीरो है तो शांत दशमलव होगा। जैसे कहने का मतलब हम लिख दें यहाँ पे तीन बटे दस, अब देखिए एक जीरो हटाएंगे, ठीक है, तो एक अंक पे दशमलव लग जाएगा, तो कहने का मतलब ये जीरो दशमलव कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो ये किसके रूप में बन गया, शांत दशमलव के रूप में बन गया ना। मतलब शांत दशमलव का मतलब वही है कि जो पूरी तरह से कट जाए, विभाजित हो जाए, वही आपका शांत दशमलव होता है, ठीक है।
और नहीं। ये बहुत संख्या ऐसे हैं, देखिए भाई तीन बटे पाँच को काटेंगे तो आप नहीं कटेगा, वो संख्या रिपीटिंग होता चला जाएगा, तो ये शांत दशमलव नहीं होगा। अगर आप इस तरीके से नहीं कर पा रहे हो, सीधा आप भाग कर दीजिएगा, भाग करेंगे तो आपको मिल जाएगा शांत दशमलव है या अशांत दशमलव, ठीक है। लेकिन मैंने आपको ये ट्रिक के माध्यम से बता दिया है कि शांत दशमलव और अशांत दशमलव को हम कैसे पहचानते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। निम्न में से कौन सा सह अभाज्य संख्याओं का एक युग्म है? दोस्तों ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में अगले ईयर पूछा गया था, तो दोस्तों मैंने सोचा कि इसको मैं करा दूं जिससे आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाए इस टाइप के क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं। अभी सहभाज्य के बारे में बहुत ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको नहीं पता होगा कि सहभाज्य संख्याएं क्या होती हैं, ठीक है। तो मैं घबराइए मत दोस्तों, मैं इस वीडियो में ही डिस्कस करने वाला हूं कि सहभाज्य संख्याएं होती क्या हैं। बस आप बने रहिए मेरे साथ, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, बस जुड़े रहिए मेरे साथ, ठीक है। मैं ऑल टाइप्स के क्वेश्चनों को कराने वाला हूं और जितने भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, जिस प्रकार के आपके क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, मैं किसी भी क्वेश्चन को छोड़ने वाला हूं नहीं, ठीक है। सभी को कराऊंगा ही कराऊंगा और जिससे आपका रिजल्ट जो हो काफ़ी बेहतर हो, ठीक है। तो चलिए देखिए दोस्तों, बोला है निम्न में से कौन सा सह अभाज्य संख्याओं का एक युग्म है? युग्म मतलब जोड़ा है, वो भी कैसा? सह अभाज्य। तो सह अभाज्य संख्याओं को आप समझ लीजिए, ऐसा संख्या युग्म, ऐसा संख्या युग्म जिसका गुणनखंड, मतलब वो ऐसी संख्या युग्म जो क्या हो, एक से विभाज्य हो और किसी भी संख्याओं से विभाज्य हो सकती है, ठीक है। लेकिन जैसे देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, चौदह कामा पैंतीस, तो जो चौदह है वो दो से कटेगा और सात से कटेगा, ठीक है। और पैंतीस तीन किससे कटेगा? पाँच से कटेगा और सात से कटेगा। तो इसमें दो कॉमन फैक्टर बन रहे हैं, सात सात। लेकिन जो सहभाज्य संख्या होगा उसमें कॉमन फैक्टर सिर्फ एक होगा और कुछ नहीं होगा। जैसे देखिए अभी इकतीस और तिरानवे है, तो इकतीस और तिरानवे काटोगे तो इकतीस देखिए एक गुणते इकतीस कर सकते हो, अगर हम इकतीस का गुणनखंड निकालेंगे, और तिरानवे का निकालोगे तो क्या निकालोगे दोस्तों, तीन गुणते इकतीस कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए इकतीस इकतीस इसमें मैच कर रहा है, ठीक है, और इसमें अगर अपने से मैच कराओगे तो एक भी मैच करेगा। लेकिन जो क्या होंगे सहभाज्य संख्याएं होंगी उसमें सिर्फ एक आना चाहिए, उसका क्या होगा, मस यानी एच सी एफ क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए। देखिए अट्ठारह और पच्चीस, अगर अट्ठारह का निकालेंगे दो तिहाई छह त्रिक अट्ठारह, अठारह गुणनखंड इतना आएगा, दो तिहाई छह त्रिक अठारह, और पच्चीस का निकालोगे तो पांच गुणते पांच, इसमें से कुछ मिला आपको? जी नहीं। इसमें से किसी का जोड़ा मिला? जी नहीं। तो ये जो होगा दोस्तों वह क्या हो जाएगा, सह अभाज्य संख्याएं हो जाएंगी, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा अठारह कामा पच्चीस। अब आप इसका ट्रिक समझ लिए। देखिए ऐसी संख्या युग्म जिसका क्या हो, म स एक हो और वह अभाज्य संख्या ना हो, तो आपका क्या हो जाएगा, वो सह अभाज्य संख्या कहलाएगा। एक बार फिर समझिए, जैसे मैं दे दूं पांच कामा सात, लेकिन अब दोनों को अगर मैं गुणनखंड निकालूं तो एक गुणते पांच आएगा और इसका एक गुणते सात आएगा, ठीक है, आएगा ना। लेकिन ध्यान दीजिएगा, एक तो आ रहा है, इसमें भी मैंने एक को ही लेकर इसको ट्रिक किया है, ध्यान दीजिएगा, लेकिन वो क्या होनी चाहिए, अभाज्य संख्याएं नहीं होनी चाहिए। वो भी संख्याएं कैसी होनी चाहिए, भाज्य संख्याएं होनी चाहिए, ठीक है। देखिए 18 भी भाज्य संख्या है, 25 भी भाज्य संख्या है, लेकिन इसमें 5 और 17 क्या है, अभाज्य संख्याएं हैं, तो इसलिए ये क्या होगा, सह अभाज्य संख्या नहीं होगा। सह अभाज्य संख्या का मतलब वो संख्याएं भाज्य होनी चाहिए और उसका मस एक होना चाहिए। और अभाज्य का बोला जाए तो वो संख्याएं अभाज्य होनी चाहिए और उनका महसा एक होना चाहिए, ठीक है। लेकिन हम इस प्रश्न में सह अभाज्य के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, तो सह अभाज्य आपका वही संख्या होगा जिसका मस यानी एच सी एफ एक होगा और वो संख्याएं क्या होंगी, भाज्य होंगी, तो वह आपका सह अभाज्य संख्याएं हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों। आपको ना समझ में आया तो सभी का गुणनखंड निकालिएगा, अगर जिसमें जोड़ा मिलेगा, अगर म स मिल रहा है लेकिन म स नहीं मिलना चाहिए, याद रखिएगा उसका एच सी एफ नहीं मिलना चाहिए, ठीक है। जैसे इकतीस तिरानवे का मैंने मिलाया तो इसमें इकतीस इकतीस मिल गया, ठीक है। अभी बत्तीस और बासठ मिलाऊंगा तो अभी इसमें भी कुछ ना कुछ मिल जाएगा, ठीक है। तो लेकिन इसमें क्या होना चाहिए था कि इसमें मिलना नहीं चाहिए था, ठीक है। तो देखिए अट्ठारह पच्चीस का मैंने जब गुणनखंड निकाला, इसमें कोई भी अंक आपसे नहीं मिला, सिर्फ मिला क्या एक। अगर देखा जाए कॉमन दोनों में तो कितना मिल रहा है, एक, एक मिलना भी चाहिए, ठीक है। और क्या होगा, और कोई संख्या नहीं मिलना चाहिए, और वह संख्या कैसा होना चाहिए, अभाज्य संख्या नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्लियर हो गया। I hope कि आप बहुत अच्छे समझ गए होंगे दोस्तों। ये कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं जरूर रिप्लाई दूंगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। चलिए देखिए दोस्तों, एक संख्या को जब तेरह से भाग दिया जाता है तो भागफल तेईस तथा शेषफल छह प्राप्त होता है, संख्या ज्ञात कीजिए। इसमें आपको क्या करना है दोस्तों, संख्या ज्ञात करना है। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जब भी इस प्रकार क्वेश्चन आए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, छोड़ के आपको कहीं नहीं जाना है। इन सभी प्रकार क्वेश्चनों को आपको अच्छे से तैयार कर लेना होगा दोस्तों। ध्यान दीजिएगा, जब भागफल शेषफल की बात की जाती है तो वहां पे एक फार्मूला होता है दोस्तों, अभी हम फार्मूले को बता रहा हूं। पहले जो भी आप किसी भी प्रकार के क्वेश्चन को हल करिए, किसी भी चैप्टर में हल करिए, पहले आप हल लिखा करिए और जो मान दिया रहा करे जस्ट तुरंत उसको लिख लिया करिए, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या बोला है, एक संख्या को जब तेरह से भाग दिया जाता है, भाग देने का मतलब वो क्या है, भाजक है, ठीक है। जिससे हम भाग देते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, भाजक। तो भाजक आपका क्या हो गया दोस्तों, तेरह दिया है, तो यहां पे आप लिख दीजिए तेरह, ठीक है।
भाग दिया जाता है तो भागफल कितना आता है, तेईस आता है। तो भागफल को भी आप यहाँ पे लिख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ लिखिए भागफल, तो भागफल कितना है दोस्तों, तेईस है, तो तेईस लिख दीजिए, ठीक है। फिर कितना आ रहा है, शेषफल छह प्राप्त होता है। तो जो जो दिया, मैंने क्या बोला कि जब भी क्वेश्चन आप हल करें जो दिया रहे उसको तुरंत आप लिख लें। तो संख्या ज्ञात कीजिए, आपसे यहाँ पे संख्या ज्ञात करने के लिए बोल सकता है, या तो आपसे बोल सकता है कि भाज्य ज्ञात कीजिए, ठीक है। और जरूरी नहीं भाज्य देकर आपको कोई भी तीन मान देकर चौथा मान पूछ सकता है, यानी आपको यहाँ पे निकालना क्या, भाज्य। भाज्य बोले आप संख्या बोले या तो भाज्य बोलिए, ठीक है। तो भाजक बराबर तेरह, भागफल बराबर तेईस, शेषफल बराबर छह और भाज्य आपसे पूछा है। तो दोस्तों मैंने आपको एक फार्मूला बताया, ठीक है। जब मैंने आपको पढ़ा रहा था सभी क्वेश्चनों को जब मैंने कराया है आपके अभ्यास का, एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चनों को मैंने कराया है, तो वहां पे मैंने अच्छे से समझा दिया है। बट यहाँ पे मैं मॉडल पेपर करा रहा हूँ चैप्टर बाय चैप्टर, तो आप सिर्फ मॉडल पेपरों को समझते चलिए चैप्टर बाय चैप्टर। और जितने भी मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ दोस्तों, मैं गारंटी के साथ कर रहा हूँ, इससे बाहर कहीं नहीं आएगा। यदि आप तैयार कर ले रहे हो तो मैं गारंटी के साथ कर रहा हूं दोस्तों, आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। जितना मैं सभी चैप्टरों का कराने वाला हूं, इसलिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पूरे चैप्टर को आप देखिए। जितने भी टाइप्स के क्वेश्चन कराऊंगा उससे एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं आएगा, सब इससे मिलता जुलता रहेगा। चेंज होगा तो सिर्फ अंक, और अंक चेंज होने से आपका कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है दोस्तों। आपको तो रूल मालूम ही हो जाएगा, जब रूल मालूम हो गया तो अंक आप लाख चेंज कर लीजिए, हम तो सवाल को हल ही कर देंगे, आपके अंदर ऐसा कॉन्फिडेंस आ जाएगा, ठीक है। तो बने रहिए मेरे साथ। देखिए अभी आपके सामने जितने भी इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे या इस चैप्टर से आएंगे, आप एक भी क्वेश्चन को छोड़ोगे नहीं, ठीक है। बस आप शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं आप एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ोगे। ध्यान दीजिए दोस्तों, फार्मूला आपका होता है भाज्य बराबर भाजक इंटू, यहां देखिए आप, आप पहले ही पढ़ चुके होंगे क्लास सेवन्थ एट में, भाज्य बराबर भाजक इंटू भागफल प्लस क्या होता है, शेषफल। जब आपसे भागफल शेषफल की बात की जाए, भाजक की बात की जाए, या कोई भी तीन मान दिया रहे, चार का मान लेकर तो फार्मूला बना है, कोई भी तीन मान यदि आपको इसमें दिया रहे इस प्रकार के क्वेश्चनों में, तो सिर्फ इसी फार्मूले को आपको यूज करना है और मानों को रख देना है, ठीक है। तो आपसे भाज्य पूछा नहीं, संख्या पूछा है, संख्या पूछने का मतलब क्या है, भाज्य आपसे पूछा गया, ठीक है। जैसे देखिए एक संख्या को जब तेरह से भाग दिया जाता है तो भाग हम कैसे देते हैं, ऐसे करते हैं। मान लीजिए यहां आप देखिए ये संख्या है तेरह से हम भाग दे रहे हैं किसी संख्या में, ठीक है। भाग दिया जाता है तो भागफल, भागफल कहाँ लिखते हो आप, इस तरफ लिखते हो, तेईस तथा शेषफल छह आता है, शेषफल नीचे लिखते हो छह आता है, तो संख्या होगा। यानी जो संख्या हमारा बीच में लिखते हैं जिसमें भाग देते हैं वही नहीं पता है, तो उसी को हम बोलते हैं क्या दोस्तों, भाज्य, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, भाज्य। तो भाज्य बराबर भाग भाजक इंटू भागफल प्लस शेषफल। चलिए जो जो मान दिया उसको आप लिखिए। तो भाजक दिया है कितना, तेरह, तो चलिए हम यहाँ पे लिख देते हैं तेरह इंटू भागफल, तो भागफल कितना दिया दोस्तों, तेईस, तो चलिए यहाँ पे लिख दीजिए आप तेईस, ठीक है, और प्लस क्या है, शेषफल, तो शेषफल कितना दिया दोस्तों, छह, तो यहाँ पे आप लिख दीजिए कितना, छह। क्लियर हो गया। चलिए अब क्या करेंगे, अभी देखिए इन दोनों के बीच में गुणा का चिन्ह दिख रहा है, तो पहले आप इसका गुणा कर लीजिए, ठीक है। तेरह का गुणा तीन में करेंगे, तेरह तिया उनतालीस, नौ हासिल तीन, तेरह दूना छब्बीस, तीन कितना हो जाएगा उनतीस, यानी दो सौ निन्यानवे और प्लस यहाँ पे क्या है छः, तो छः कर दीजिए, ठीक है। अब इन दोनों को कर, क्या करिए आप जोड़ दीजिए, तो दो सौ निन्यानवे और प्लस छः करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों तीन सौ पाँच, ठीक है, कितना हो जाएगा तीन सौ पाँच, और यही आपका हो जाएगा दोस्तों आंसर। जो आपसे संख्या पूछा था वो संख्या आपका आ गया। और दोस्तों आपको इस वीडियो को देखना ही नहीं है, मैं जितने भी क्वेश्चनों को करा रहा हूं आप प्लीज उसको लिखते चलिए, लिखते चलिए दोस्तों, मेरा बात मानिए, जितने भी क्वेश्चनों को मैं करा रहा हूं आप लिखते चलेंगे तो बहुत प्रॉफिट में रहेंगे दोस्तों। एक बार आपको रिवीजन करने का मौका भी मिल जाएगा, एग्जाम जैसे ही करीब आएगा आप एक बार रिवीजन भी कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे आपका रिवीजन तो हो ही रहा है, एक बार आप वहाँ पे देख लेंगे तो आप क्वेश्चन भूलेंगे नहीं। एग्जाम से पहले अगर देख ले रहे हैं तो आपको क्वेश्चन भूलना, कोई भी क्वेश्चन आप भूलोगे नहीं, ठीक है, गारंटी के साथ कर रहा हूँ, कोई भी आप क्वेश्चन नहीं भूलोगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है। चलिए देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है, इसमें बोला है सिद्ध कीजिए कि रूट में फाइव माइनस रूट में थ्री एक अपरिमेय संख्या है। आप देख-, देखिए दोस्तों ऐसा भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है दोस्तों। मैं ये नहीं कहता कि यही क्वेश्चन पूछा जाएगा, लेकिन मैं ये कह रहा हूं दोस्तों जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन इस चैप्टर से, ऐसे ही क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। मैं आपका एक मॉडल तैयार कर रहा हूं दोस्तों, मैं ब्रह्मा नहीं हूं कि मैं कंफर्म बता दूंगा कि यही आएगा। देखिए मैं आपको धोखे में नहीं रखना चाहता, मैं सिर्फ ये बताऊंगा कि इस प्रकार क्वेश्चन आते हैं, इस रूल के क्वेश्चन आते हैं, तो मैं आपका एक रूल, एक प्रकार तैयार करा दे रहा हूं ताकि आपका एक भी क्वेश्चन छूटे ना, ठीक है। अब तो चलिए इसको हम सिद्ध कर लेते हैं। यहां पे आप लिखिए क्या, हल। अब देखिए क्या बोला है, बोला है सिद्ध कीजिए कि करणी के अंदर पांच माइनस करणी के अंदर तीन एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। क्या सिद्ध करना है, अपरिमेय संख्या है। तो यहां पर लिख दीजिए आप सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। मैं जब भी क्वेश्चन को हल करता हूं दोस्तों तो पहले जो दिया रहता है या जो बोला रहता है पहले मैं क्या करता हूं उसको लिखता हूं। तो सिद्ध करना है क्या, रूट में फाइव माइनस रूट में थ्री एक अपरिमेय संख्या है।
एक अपरिमेय संख्या है, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैंने लिख दिया अपरिमेय संख्या है, ये आपको सिद्ध करना है। अब कैसे करना है, तो बराबर में आप एक अपरिमेय संख्या, एक परिमेय अपरिमेय सिद्ध करना है तो आप परिमेय संख्या मान लीजिए, ठीक है। तो यहाँ लिखिए रूट में फाइव माइनस रूट में थ्री बराबर एक परिमेय संख्या अपने से मान लेते हैं क्या, ए, और ए जो है ये क्या है, परिमेय संख्या। ए बराबर आप लिख दीजिए परिमेय संख्या, ताकि आप समझोगे हाँ ये कहाँ से लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ कि जो ए है वो आपका क्या है, एक परिमेय संख्या, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए अभी देखिए आपका यहाँ पर दिख रहा है करणी, तो करणी को हटाने के लिए हम हमेशा क्या करते हैं दोस्तों, उसका वर्ग करते हैं, ठीक है। तो यहाँ लिखिए दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ठीक है। ऐसा जब भी क्वेश्चन आएगा तो आपको यही रूल लिखना है, ठीक है, यही रूल फॉलो करना है, ठीक है। बराबर में आपको एक परिमेय संख्या मान लेना है, फिर दोनों पक्षों का क्या कर देना होगा, वर्गमूल कर देना होगा, ठीक है, यानी वर्ग कर देना होगा, सॉरी वर्ग कर देना होगा दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ठीक है। ऐसे लिखिए वर्ग करने पर। अब चलिए हम वर्ग करते हैं। जब वर्ग करेंगे तो क्या होगा, रूट में फाइव माइनस रूट में थ्री दोनों का वर्ग हो जाएगा, यहाँ पे होल वर्ग, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए का स्क्वायर, ठीक है। अब देखा जाए तो ए माइनस बी के होल वर्ग का यहाँ पे फार्मूला बन गया। देखिए ये ए हो गया, ये क्या हो गया, बी। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर बराबर क्या होता है, ए स्क्वायर, फिर माइनस क्या होगा, टू ए बी, और प्लस क्या होता है दोस्तों, बी स्क्वायर, यही होता है। तो चलिए इसकी रू, इसी रूप में तोड़ लीजिए। जब ए था तो मैंने ए स्क्वायर लिखा, यहाँ रूट में फाइव है तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, रूट में फाइव का स्क्वायर, ठीक है। फिर माइनस टू ए बी, तो टू ए का मान रूट में फाइव इंटू बी का मान रूट में थ्री, ठीक है, और प्लस बी स्क्वायर, तो बी का मान कितना है, रूट में हम कर देंगे थ्री का स्क्वायर, ठीक है, और बराबर में क्या है इधर ए स्क्वायर, तो यहाँ लिख दीजिए ए स्क्वायर। इतना क्लियर हो गया। चलिए अब रूट में फाइव का स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर से रूट हट जाता है, ठीक है, तो रूट हट जाएगा, बचेगा फाइव। अब यहाँ माइनस कितना है, टू। अब देखिए रूट में फाइव और रूट में थ्री है। आपको मैंने बताया कि जब भी कोई संख्या रूट में रहे इंटू में रहे तो रूट को ऐसे हम लिख देते हैं और जो भी रहता है उसका गुणा कर लेते हैं रूट के अंदर। तो पाँच तिहाई कितना हो जाएगा, पंद्रह, ठीक है, तो पंद्रह हो गया। प्लस यहाँ पे क्या करेंगे, रूट में थ्री का स्क्वायर करेंगे, स्क्वायर से रूट हटेगा, बचेगा सिर्फ थ्री, तो यहाँ लिखिए थ्री बराबर ए स्क्वायर, ठीक है। तो चलिए मैंने यहाँ पे ए स्क्वायर लिख दिया। अब क्या करोगे, देखिए ये जुड़ जाएगा, पाँच और तीन क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है। तो इसको जोड़ दीजिए, पाँच तीन क्या कर दोगे आप, आठ कर दोगे, और माइनस क्या हो जाएगा, दो करने के अंदर पंद्रह बराबर यहाँ पे हो जाएगा ए स्क्वायर, ठीक है। हमें प्रूव्ड क्या करना है, करणी के अंदर पाँच माइनस करणी के अंदर तीन एक अपरिमेय संख्या है। तो करिए क्या आप दोस्तों, आठ को आप पंचांतर कर दो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आठ माइनस दो करणी के अंदर पंद्रह बराबर ए इस, सॉरी यहाँ पे आठ को मैंने पंचांतर करने के लिए बोला, तो आठ को पंचांतर करोगे तो यहाँ बचेगा सिर्फ माइनस दो करणी के अंदर पंद्रह ए स्क्वायर माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे आठ, क्योंकि आठ इधर प्लस में था, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ माइनस दिख रहा है, तो माइनस को काटने के लिए क्या करो, यहाँ से आप माइनस कॉमन ले लो, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस दो करणी के अंदर पंद्रह बराबर, यहाँ से माइनस आप कॉमन लोगे तो क्या हो जाएगा, जो संख्या प्लस में था वो माइनस में हो जाएगा, जो माइनस में था वो प्लस में हो जाएगा, ठीक है। तो जब मैंने यहाँ माइनस कॉमन लिया तो आठ माइनस में था, अब ये प्लस में हो जाएगा, और ए स्क्वायर प्लस में था, ये क्या हो जाएगा अब माइनस में हो जाएगा, ठीक है। ये इसका रूल होता है। अब माइनस से माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, कट जाएगा, ठीक है। तो बचेगा क्या उसको लिख लीजिए। तो यहाँ देखिए करणी के अंदर क्या है पंद्रह बराबर, ये दो है, दो को पंचांतर कर दीजिए, तो इधर क्या बचा है आठ माइनस ए स्क्वायर और नीचे क्या हो जाएगा दो, तो नीचे आप दो यहाँ पे लिख दीजिए, ठीक है। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, अब ये करणी के अंदर पंद्रह आ गया और यहाँ पे देखिए हल करने के बाद कितना आया आठ माइनस ए स्क्वायर बटे दो। तो ध्यान देंगे आठ माइनस ए स्क्वायर बटे दो, ये आपका क्या दिख रहा है, एक परिमेय संख्या है, ठीक है। लेकिन करणी के अंदर पंद्रह जो दिख रहा है वो क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। तो एक दूसरे के ये क्या कर रहे हैं, विरोधाभास कर रहे हैं, ठीक है, यानी एक दूसरे के ये क्या है, इक्वल नहीं है। फिर से समझिए, आठ माइनस ए स्क्वायर बटे दो एक परिमेय संख्या दिख रहा है, इस पर कोई करणी नहीं लगी है, ठीक है। और यहाँ देखिए करणी के अंदर पंद्रह जो दिख रहा है, करणी को, करणी के अंदर पंद्रह को हम बाहर निकाल ही नहीं सकते, स्वतंत्र अवस्था में बाहर निकलेगा ही नहीं निकलेगा, ठीक है, नहीं निकलेगा ना, तो नहीं निकलेगा तो ये आपका हो जाएगा अपरिमेय संख्या और ये हो जाएगा बराबर में परिमेय संख्या, यानी एक दूसरे के क्या कर रहे हैं, विरोधाभास कर रहे हैं, ठीक है, एक दूसरे का ये विरोध कर रहे हैं। अगर ये परि-, अपरिमेय है, ये भी अपरिमेय आना चाहिए था, ये अगर परिमेय है तो ये भी परिमेय आना चाहिए था, लेकिन आपस में बराबर नहीं आ रहा, ठीक है। अतः हम कह सकते हैं कि अपरिमेय संख्या ब-, यहाँ बराबर परिमेय संख्या कभी बराबर नहीं हो सकते, अपरिमेय संख्या और परिमेय संख्या आपस में कभी बराबर नहीं हो सकते। अतः हम लिख सकते हैं यहाँ पे क्या, अतः यहाँ कर दीजिए, अतः करणी के अंदर पाँच माइनस करणी के अंदर तीन एक क्या है, अपरिमेय संख्या है, ठीक है, एक अपरिमेय संख्या है। क्लियर हो गया, क्योंकि एक दूसरे का ये क्या कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों, तो इसलिए यहाँ पे कर दीजिए अपरिमेय संख्या है, ठीक है, समझ आ गया दोस्तों। तो यही आपका हो गया प्रूव्ड, ठीक है, ये प्रूव्ड करने के लिए बोला था, ये प्रूव्ड आपका हो गया। समझ में आया दोस्तों। I hope कि आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा दोस्तों, इसमें तो आपको कोई भी कमेंट नहीं आएगा, कंफर्म मुझे गारंटी के साथ मैं कह रहा हूं कि आप बहुत अच्छे समझ चुके होंगे। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है।
देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है आपसे यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के प्रयोग से 90 और 144 का एचसीएफ ज्ञात कीजिए, ठीक है। 90 और किसका 144 को आपका क्या ज्ञात करना है दोस्तों, आपको ज्ञात करना है एचसीएफ, किसका, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के प्रयोग से ज्ञात करना है, ठीक है। इस विधि का जब भी प्रयोग करना होगा तो कैसे ज्ञात करते हैं, पहले जो संख्या दिया रहता है उस संख्या को आप लिख लीजिए, ठीक है। तो देखिए पहले दिया है 90 और क्या दिया है 144, ठीक है। 90 दिया है और कितना दिया है 144। तो देखिए इसमें बड़ा कौन है, तो 144 बड़ा है तो उसकी तरफ ग्रेटर कर दीजिए, ठीक है, ग्रेटर देन, ग्रेटर देन कर देंगे। तो जो संख्या छोटा रहता है उसी से हम बड़े में क्या करते हैं, भाग करते हैं, ठीक है, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के प्रयोग से, ठीक है। तो यहां लिखिए यूक्लिड, जिस रूल से बोलेगा उसी रूल से इसको हल करिए, ठीक है। यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से लिख दीजिए यहाँ पे, एल्गोरिथम से, ठीक है, इससे आप ऐसे लिख दीजिए यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम से। अब हम क्या करेंगे, 90 से इसमें भाग करेंगे, ठीक है। तो चलिए भाग करते हैं, 90 से इसमें भाग करते हैं दोस्तों 144 में। ये रूल है किसका, यूक्लिड का। यूक्लिड का रूल जब भाई आपसे यूक्लिड के बारे में पूछा जाए, यूक्लिड विभाजन से पूछा जाए, इस रूल से प्रयोग करिए तो आप क्या करेंगे, इस रूल से हल करिए तो आप क्या करेंगे, छोटी संख्या से बड़ी संख्या में आप भाग करोगे, ठीक है। अब कैसे करोगे ध्यान दो, अगर 90 का पहाड़ा पर 144 से ज़्यादा ना हो तो एक बार जाएगा तो 90 एक का कितना हो जाएगा 90, यहाँ पर चलिए लिखिए। अब 144 में से आप 90 को घटा दीजिए, ठीक है। तो यहाँ 4 में से 0 जाएगा तो यहाँ पर 4 आएगा, 14 में से 9 जाएगा तो यहाँ पे 5 आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, चलिए आगे देखिए। अब जिससे आप भाग दिए, अब शेष जो आया ना, पहले जिससे भाग दिए रहेंगे अब उसको यहाँ पे हम लिख देंगे। ध्यान से फिर समझिए दोस्तों, एक बार मैंने 90 से भाग किया तो यहाँ पे शेष जो आया उसको लिख लिया। अब अब जिससे पहले भाग दिए रहेंगे उसको फिर यहाँ पे आप लिख देंगे, ठीक है। तो चलिए फिर करिए, चौवन एक का कितना हो जाएगा चौवन, तो अब यहाँ पे आप घटाइए तो 10 में से 4 जाएगा तो बचेगा कितना, 6 बचेगा। देखिए यहाँ पे कितना एक हासिल जाएगा 10 हो जाएगा, 10 में से 4 घटेगा आएगा 6। अब यहाँ बचा है 8, 8 में से 5 जाएगा बचे कितना दोस्तों 3, ठीक है। अब क्या 36 आ गया, तो आप किससे भाग दिए थे पहले चौवन से, अब उसके पहले वाले भाग से ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जिससे भाग दिए रहेंगे उसी को बीच में यहाँ पे हम लिख देंगे, ठीक है। अब चौवन को यहाँ पे आप लिख दीजिए, तो फिर 36 से काटेंगे तो 36 का कितना होगा 36, तो यहाँ पे लिख दीजिए 36। जब घटाएंगे तो कितना आएगा, चौ-, चौदह में से 6 जाएगा तो 8 आएगा, और यहाँ बचा 4 में से 1 जाएगा, 3 जाएगा तो कितना बचेगा 1, ठीक है। यहाँ 18 हो गया। अब किससे आप भाग दिए थे 36 से, तो 36 को मध्य में करिए तो यहाँ लिखिए 36, ठीक है। अब करेंगे 18 दूना 36, तो यहाँ पे आ गया कितना 36, पूरा कैंसिल हो गया। लेकिन कटा किससे, लास्ट में जिससे कट कर शून्य आएगा शेष, वही उसका क्या होगा, एचसीएफ होगा, ठीक है। तो आप लिख दीजिए अतः एल्गोरिथम का यही रूल है, जिससे लास्ट में कट के शून्य आएगा वही उसका एचसीएफ हो जाएगा, ठीक है। तो अतः किसका नब्बे और नब्बे और एक सौ चौवालीस का एच सी एफ बराबर कितना हो जाएगा, अट्ठारह, ठीक है। तो इसका आंसर आपका हो गया अट्ठारह। क्लियर हो गया दोस्तों, समझ में आ गया? आई होप कि आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा दोस्तों, आपको इस क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला है, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा क्योंकि वीडियो काफी लंबा हो चुका है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या बोला है, इसमें बोला है यूक्लिड की विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करते हुए ऐसी बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे तीन सौ अंठानवे कामा चार सौ छत्तीस और पाँच सौ बयालीस को भाग देने पर शेषफल क्रमशः सात कामा ग्यारह और पंद्रह प्राप्त होता है। तो दोस्तों दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो आपके एग्जाम में आते हैं, यहाँ से क्वेश्चन एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है दोस्तों, जो इस मॉडल से पूछा जाता है। तो मैंने इस मॉडल को भी यहाँ पे करा दे रहा हूँ, ठीक है। मैं इस मॉडल को यहाँ पे करा दे रहा हूँ ताकि आपका कोई भी कमेंट नहीं आया सर कि ये क्वेश्चन आपसे छूट गया। नहीं दोस्तों, कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, सिर्फ आप मेरे पर बिलीव करके बने रहिए मेरे साथ, मैं एक भी क्वेश्चन आपका छूटने नहीं दूंगा, ठीक है। तो चलिए इसको कैसे हल करेंगे ध्यान दीजिए। शेष फल की जब बात की जाए, जब शेष आपका बचता रहे तो आपको क्या करना होगा, पहले जो संख्याएं थी उन सभी को लिख लीजिए, ठीक है। तो चलिए यहां पर लिखिए क्या, हल। हल लिखने के बाद आप क्या करोगे, तीन सौ कितना अंठानवे, तो लिखिए यहाँ पे तीन सौ अंठानवे, ठीक है। उसके बाद कितना चार सौ छत्तीस, तो यहाँ पे लिखिए चार सौ छत्तीस, ठीक है। उसके बाद कितना है पाँच सौ बयालीस, तो पाँच सौ बयालीस यहाँ पे लिख दीजिए। अब क्रमशः शेष कितना बच रहा है, पहले सात बच रहा है तो सात को माइनस करिए, फिर ग्यारह बच रहा है ग्यारह को माइनस करिए, फिर पंद्रह बच रहा है तो पंद्रह को यहाँ पे आप कर दीजिए माइनस, ठीक है। अब क्या करोगे, चलो अब यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, घटा देते हैं, ठीक है, क्योंकि माइनस कर शेष जब बच रहा है और पूछ रहा है आपसे क्या, बड़ी संख्या, तो जब बड़ी संख्या पूछा और शेष बचे तो आप क्या करोगे, माइनस कर दोगे, ठीक है। तो चलिए मैंने यहाँ पे माइनस कर दिया। अब घटाइए तीन सौ अंठानवे माइनस क्या करोगे आप, सात करोगे, ठीक है। तो तीन सौ अंठानवे में से सात घटाओगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ इक्यानवे, ठीक है। तो यहाँ पे कर दीजिए तीन सौ इक्यानवे और चार सौ छत्तीस माइनस ग्यारह करोगे तो कितना, छत्तीस में से ग्यारह घटे बचेगा पच्चीस, तो यानी चार सौ कितना हो जाएगा यहाँ पे पच्चीस, ठीक है। और यहाँ पे चार पाँच सौ पंद्रह, अ, बयालीस है में से पंद्रह घटाओगे तो कितना बचेगा आप, बयालीस में से पंद्रह सत्ताईस, तो यहाँ पे आ जाएगा पाँच सौ सत्ताईस, ठीक है। चलिए ये आपका आ गया मेन संख्या, ठीक है, घटाने के बाद शेषफल हटाने के बाद। अब क्या करोगे, इसमें यूक्लिड प्रमेयिका के प्रयोग से इसको हल करना है, क्योंकि बोल दिया है यूक्लिड की विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करते हुए। तो जैसे आपने इसके पहले वाले क्वेश्चन किया वैसे ही होगा, लेकिन इसमें आपको तीन मान दिख रहे हैं, ये तीनों मान को लेकर हल करना होगा। अब कैसे करना होगा ध्यान दीजिए।
छोटा बड़ा को लेकर हल करेंगे। तो पहले तीन सौ इक्यानवे और चार सौ पच्चीस को लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखिए तीन सौ इक्यानवे, ठीक है, और 425। अब इसमें देखिए छोटा बड़ा कौन है, तो देखिए 425 जो है वो क्या है, तीन सौ इक्यानवे से बड़ा है, ठीक है। उसके बाद इसको लेके हल करेंगे, फिर अगला जो आएगा तो 425 से इसमें भाग कर देंगे, ठीक है। और दोनों का जब भाग करेंगे तो देखिएगा दोनों का मास एक ही आएगा, ठीक है, वही इसका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हो जाएगा, सबसे बड़ी संख्या हो जाएगा। तो तीन सौ इक्यानवे लेस देन चार सौ पच्चीस, ठीक है। तो लिखिए कि अब यहाँ पे क्या करोगे, आप लिख दो यूक्लिड प्रमेयिका के प्रयोग से, क्योंकि आपसे बोला यूक्लिड की विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करना है, ठीक है। तो यहाँ लिखिए यूक्लिड प्रमेयिका के प्रयोग से, ठीक है, यूक्लिड प्रमेयिका के प्रयोग से, यहाँ पे आप लिखिए यूक्लिड प्रमेयिका के प्रयोग से। चलिए अब क्या करेंगे, इससे हम भाग करेंगे, ठीक है। किससे, तीन सौ इक्यानवे छोटा है और क्या है 425 बड़ा है। तो यहाँ पे आप क्या करें, बगल में भाग करें, तीन सौ इक्यानवे से भाग करिए और 425 में करिए, ठीक है। तो चलिए तीन सौ इक्यानवे का एक करेंगे तीन सौ इक्यानवे, तो यहाँ लिखेंगे तीन सौ इक्यानवे, ठीक है। अब यहाँ पे आप क्या करो, घटा दो। चलिए घटाएंगे तो पाँच में से एक जाएगा, आएगा चार, और यहाँ एक हासिल जाएगा बारह, बारह में से नौ जाएगा तो कितना आएगा तीन, ठीक है, इतना आ गया। अब क्या करोगे, चलो जिससे भाग दे रहते हो उसको यहाँ पे लिखना पड़ता है। तो पहले आप यूक्लिड प्रमेयिका के प्रयोग से हल करोगे, तब तक करोगे जब तक शून्य नहीं आ जाता, ठीक है। तो चलो ध्यान दो, क्या करो, 425 ये आपका भाग है, तो यहाँ पे लिखोगे 425 बराबर किससे, यहाँ पे देखिए किससे भाग किया, तीन सौ इक्यानवे से, तो यहाँ पे लिखिए तीन सौ इक्यानवे कितनी बार गया है, एक बार, तो यहाँ पे लिखो एक और प्लस शेष कितना बच जा रहा है चौंतीस, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस क्या कर दोगे चौंतीस, और जो चौंतीस आया है ये जीरो के बराबर नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे चौंतीस नॉट इक्वल टू क्या कर दोगे आप जीरो, जब जीरो के बराबर नहीं आएगा तो फिर अभी इसको आगे हल करना पड़ेगा, ठीक है। अगला स्टेप हल करेंगे तो अब चौंतीस शेष बचा है तो क्या करेंगे, भाग करेंगे किससे, तीन सौ इक्यानवे में, जिससे पहले भाग दिया जाता है उसको यहाँ पे लिख लिया जाता है, ठीक है। तो चौंतीस का ग्यारह बार जाइए, क्योंकि चौंतीस दहाम में तीन सौ चालीस ही होगा और यहाँ पे तीन सौ इक्यानवे है, ठीक है। तो ग्यारह बार जाएंगे तो ग्यारह चौके चौवालीस हासिल चार, और ग्यारह तिया तैंतीस और चार कितना हो जाएगा सैंतीस, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखोगे तीन सौ चौहत्तर। अब एक हासिल है ग्यारह, ग्यारह में से चार घटेगा तो बचेगा सात, ठीक है। और यहाँ बचा आठ, आठ में सात घटेगा बचेगा कितना एक, ठीक है, सत्रह आ गया। अब किससे भाग दिए चौंतीस से, तो पहले आप इसको भी हल कर लीजिए। तो तीन सौ इक्यानवे बराबर लिखोगे, ठीक है। तो तीन सौ इक्यानवे बराबर यहाँ पे कितना है चौंतीस गुणते ग्यारह, ठीक है, और प्लस कितना शेष बचा है सत्रह, तो यहाँ बराबर में आप सत्रह कर दो, ठीक है। और सत्रह क्या करोगे, नॉट इक्वल टू जीरो, क्योंकि भी सत्रह भी जीरो के बराबर नहीं है, तो जीरो के बराबर नहीं आया तो अगला स्टेप हल करिए। अब सत्रह से भाग करेंगे किसमें, चौंतीस, जो इसके पहले भाग किया गया था, ठीक है, तो सत्रह दूना चौंतीस है, देखिए अब कट गया, शून्य आ गया शेषफल, तो शेषफल शून्य आ गया, तो बस यही स्टेप तक ये हल होगा, ठीक है। तो क्या लिखोगे, चौंतीस बराबर चौंतीस बराबर सत्रह गुणते दो प्लस कितना जीरो, सत्रह दूना चौंतीस बराबर प्लस कितना जीरो, यानी इस पे अब जीरो आ गया, ठीक है, तो समझ में आ गया। अब क्या करोगे, यहाँ पे शून्य प्राप्त हो गया, जब शून्य प्राप्त हो गया तब ये संख्या आपने हल कर लिया, अब ये दो संख्या बचा है तो क्या करेंगे, अब चार सौ पच्चीस यहाँ पे लेंगे, ठीक है, तो लिखे यहाँ पे, अब यहाँ किस पे शून्य प्राप्त हुआ है, सत्रह से, तो अतः आप यहाँ पे लिख दीजिए इसका जो एस सी एफ इस पहले का निकला है वो सत्रह निकला है, अब इन दोनों को ले लीजिए, तो चार सौ पच्चीस क्या होगा, छोटा होगा किससे, पाँच सौ सत्ताईस से, तो यहाँ भी वही रूल फॉलो होगा। चलिए चार सौ पच्चीस लिखेंगे, भाग करेंगे पाँच सौ सत्ताईस में, ठीक है, चार सौ पच्चीस से भाग करेंगे पाँच सौ सत्ताईस में, क्लियर। तो एक बार जाएगा तो यहाँ पे आएगा चार सौ पच्चीस, ठीक है, एक बार जाएगा तो चलिए यहाँ पे घटा दीजिए। अब जब घटाएंगे तो सात में से पाँच जाएगा, आएगा दो, यहाँ पे आ जाएगा जीरो, यहाँ पे आएगा एक सौ दो, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे पाँच सौ सत्ताईस बराबर चार सौ पच्चीस गुणते यहाँ पे क्या करेंगे, एक प्लस कितना है एक सौ दो शेष बच रहा है तो एक सौ दो कर दीजिए, और जो एक सौ दो आया है ये जीरो के बराबर नहीं है, तो नॉट इक्वल टू क्या कर दोगे आप, शून्य कर दोगे। चलो अभी एक सौ दो शेष बचा है, तो एक सौ दो शेष बचा है किससे भाग करेंगे, चार सौ पच्चीस में, तो यहाँ लिखिए चार सौ पच्चीस, ठीक है। तो एक सौ दो से अब चार सौ पच्चीस में भाग करोगे तो कितना आएगा, चार बार जाएगा, तो चार दूनी यहाँ पे आठ हो जाएगा, चार जीरो में जीरो, चार एक का चार हो जाएगा, क्लियर हो गया। अब पच्चीस में से आठ घटाओगे तो कितना आ जाएगा सत्रह, यहाँ चार सौ तो है ही, ठीक है। तो यानी कहने का मतलब अब जो आएगा उसको लिख लीजिए, तो चार सौ पच्चीस बराबर क्या लिखोगे आप, चार सौ पच्चीस, जो बीच में रहेगा उसको पहले लिखना है, फिर क्या लिखोगे एक सौ दो गुणते कितना चार और प्लस कितना शेष बचा सत्रह, तो यहाँ पे कर दोगे आप सत्रह, ठीक है। अभी जो सत्रह आया है ये भी जीरो के बराबर नहीं है, ठीक है, तो यहाँ भी जीरो के बराबर आप कर दीजिए नहीं है। आप क्या करोगे, सत्रह से भाग करोगे एक सौ दो में, तो सत्रह से जब एक सौ दो में भाग करोगे तब देखो क्या आता है, तो सत्रह छक्का कितना होता है एक सौ दो, तो ये पूरी तरह से अब क्या हो गया, कट गया, यानी सत्रह एक सौ दो बराबर हम लिख सकते हैं सत्रह इंटू छह प्लस क्या शून्य, ठीक है।
तो ये भी किससे कटा, सत्रह से ही कटा। और जो पहला संख्या हमने काटा था वो भी सत्रह से ही विभाज्य हुआ था, तभी शून्य आया था, ठीक है। तो यहाँ भी मैंने सत्रह से काटा, शून्य आ गया। तो यानी कहने का मतलब दोनों ही स्थितियों में जो भाजक प्राप्त हुआ वो कितना हुआ, सत्रह हुआ, ठीक है। इसमें भी सत्रह प्राप्त हुआ, इसमें भी सत्रह प्राप्त हुआ। अतः हम कह सकते हैं कि बड़ी से बड़ी संख्या, अतः लिख दीजिए यहां से बड़ी से बड़ी संख्या, ठीक है। अतः बड़ी से बड़ी संख्या जो होगा वो आपका क्या होगा, सत्रह होगा, ठीक है। आपसे पूछा है कि बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, और जो दोनों का काटने पर आया दोस्तों वह क्या आया, एल्गोरिथम विधि से, यूक्लिड एल्गोरिथम विधि से मैंने हल किया तो सत्रह आया, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ऐसे ही चैनल पर वीडियो मिलते रहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। चलिए हम आपसे मिलते हैं अब अगले वीडियो में ऐसे ही इंटरेस्टेड एग्जाम से रिलेटेड क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।